नमस्कार बच्चों मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज हम ग्यार्वी कक्षा के अर्थ शास्तर का छटा अध्याय गरामीन विकास अर्थात गाउं का विकास पढ़ेंगे हम सब जानते हैं कि भारत में अधिकतर निर्धन गरीब देशवासी गाउं में रहते हैं और वहां उन्हें जीवन की मूर्भूत आवशक्ताएं भी उपलब्दन नहीं हो पाती गरामीन शेत्रों में लोगों की आजीविका का मुख्य साधन क्रिशी है गाउं में आप देखेंगे तो हर दूसरा परिवार कहीं न कहीं क्रिशी में लगा हुआ है अर्थात अधिकतर लोग क्रिशी पर निर्भर है प्रते एक परिवार में आप देखेंगे तो कोई न कोई व्यक्ति किसान जरूर है सरकार के कई विकास कारें में एक प्रमुख कारे ग्रामीन विकास है अर्थात गाओं का विकास ग्रामीन विकास के अंतरगत सरकार उन बातों पर ध्यान के इंद्रित करती है जो ग्रामीन शेतर में विकास कर सकते हैं जिन से गाओं में विकास हो सकता है और ग्रामीड अर्थवेस्ता का विकास हो इसके अंतरगत कई मुख्य मुद्दे आते हैं जिन पर ध्यान देने की आवशक्ता है जैसे गाउं में मानविय संसाधनों का विकास गाउं में मानविय संसाधनों का विकास का अर्थात मतलब क्या हुआ कि गाउं में रहने वाले लोगों को तकनीकी ज्ञान देना, गाउं में रहने वाले लोगों की उत्पादकता, उत्पादनक्षमता में वृध्धी करना, उनकी साक्षरता में वृध्धी करना, उन्हें साक्षर बनाना, उनके स्वास्त का ध्यान रखना, भूमी सुधार, क्रिशी संसाधनों का विकास, गरीबी दूर करना, क्रिशी के लिए बिजली, सिचाई विवस्था, रिण सुविधाय यानि की उधार, उपलब्द कराना, गाउं की सडकों को शहरी सडकों के साथ मिलाना यह कई ऐसे मुद्दे हैं, जो एक अर्थविस्था में बहुत जरूरी हैं, यदि गाउं में तरक्की करनी हैं, तो इन सभी खेत्रों के बारे में ध्यान देना होगा हमने देखा है कि पिछले कई वर्षों में भारत के सकल घरिलू उत्पाद में क्रिशी शेत्र का योगदान लगातार कम होता जा रहा है लेकिन क्रिशी शेत्र में लोगों की जो निर्भरता है उसमें कोई गिरावट नहीं आई वह उतनी ही है लगभग लेकिन क्रिशी शेत्र की उत्पादक्ता वह लगातार प्रतीवर्ष घर्टी जा रही है शायद इसका कारण सार्वजिनिक निवेश में कमी होना है मतलब कि सरकार की योजनाओं की कमी होना है सरकारी शेतर को गरामीन शेतरों में विकास करने के लिए हस्तक्षेप जरूरी है अब मैं आपको गरामीन शेतरों में यानि गाओं में रिन की स्थिती के बारे में बताता हूँ किसान को अपनी फसल के लिए पैसे की जरूरत होती है क्रिशी शेतर में किसानों को रिन बहुत आवश्यक होता है क्योंकि खेती के लिए किसान को बीज चाहिए रसायन चाहिए औजार चाहिए बिजली चाहिए पानी चाहिए और इसके लिए किसान को कही ना कही धन की जरूरत पड़ती है पैसे की जरूरत पड़ती है अब फसल को बीजने से लेकर फसल के तयार होने में बहुत लंबी अवधी होती है किसान आज फसल बीजता है उसके बीजन में किसान का वे होता है और किसान उस फसल को बाजार में बेच कर अपना लाब कमाएगा उस लागत को पूरी करेगा परन्तु इसमें बहुत अधिक समय लगता है लेकिन इस बीच में किसान को अपने परिवार की मूल भूत आवशक्ताओं को तो पूरा करना है अपने घर में राशन, खाना, बच्चों की जरूरतें पूरी करना, कई चीजों के लिए किसान को पैसे की जरूरत पढ़ती है सरकार द्वारा निरंतर यह प्रयास किया जाता है कि किसान को आसानी से रिण मिल सके सरकार ऐसी नीतियां भी बनाती है कि फसल बोने के समय किसान को रिण दे दिया जाए और जब वह किसान अपनी फसल को बाजार में बेचेगा और जो उसे धन प्राप्त होगा उस धन से वह सरकार या बैंक कारिन चुका देगा किसान को अपनी फसल बेचने से जो भी पैसा मिलता है धन राशी प्राप्त होती है उसमें बहुत लंबा समय लग जाता है हमने देखा है कि स्वतंतरता के समय बड़े-बड़े महाजन, व्यापारी, कहीं ना कहीं भूमी हिन या छोटे जो किसान हैं उन्हें उची ब्यास दर पर रिन देते थे और खातों में हेरा-फेरी करते थे, कहीं ना कहीं छोटे किसानों की भूमी यह बड़े किसान हतिया लेते थे भारत में सन 1969 में सामाजिक बेंकिंग आरंब हुआ, जिसके अंतरगत गरामिन शेत्रों के लिए धन की आवशक्ता की पूर्ती के लिए कदम उठाए गए किसान की रिण की आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए सरकार ने कई योजनाय बनाई कई बैंकों का निर्मान किया, कई बैंकों की स्थापना की ताकि किसान को आसानी से कम से कम ब्याजदर पर रिण मिल पाए जिससे की किसान कहीं न कहीं जो महाजन या बड़े जमीनदार बड़े किसान होते थे वह छोटे किसानों का शोशन करते थे तो वह शोशन कहीं न कहीं बंध हो जाएगा 1982 में सरकार ने राष्ट्य क्रिशी और ग्रामीन विकास बैंक इसे नाबार्द कहते हैं इसकी स्थापना की थी यह बैंक एक प्रकार से क्रिशी शेतर का केंद्रिय बैंक है जैसे भारत का केंद्रिय बैंक भारतिय रिजर्व बैंक ऐसे ही क्रिशी शेतर का केंद्रिय बैंक नाबार्द है जो क्रिशी शेतर के लिए किसानों को कम ब्याजदर पर रिण उपलब्द कराता है नाबार्द के अंतरगत कई छोटे छोटे बैंक आते हैं नाबार्द इन छोटे छोटे बैंकों को कई परकार की योजनाओं को लागू करने के लिए कहता है आज कई ग्रामीन बैंक सरकार द्वारा स्थापित किये गए हैं जैसे शेतरिय ग्रामीन बैंक, भूमी विकास बैंक, ऐसे कई बैंक हैं जिनकी स्थापना सरकार द्वारा की गई है जो की कम ब्याज दर पर किसान को रिन देते हैं, उधार देते हैं किसानों को समय पर रिन ना मिल पाना भी किसानों के पिछले पन और गरीबी का एक मुख्य कारण है किसान जब भी अपनी फसल बोता है, तो उसे उसी समय धन की पैसे की आवश्यक्ता होती है यदि किसान को उस समय पैसा नहीं मिलेगा, तो वह फसल बेकार हो जाएगी किसानों को कई समय अवधियों के लिए सरकार रिन देती हैं जैसे ट्रेक्टर खरीदने के लिए, भूमी खरीदने के लिए, औजार खरीदने के लिए इसे दीर्ग कालीन यानि लंबे समय का रिन कहते हैं क्योंकि ट्रेक्टर, भूमी, औजार ये बहुत महंगे आते हैं और किसान इनका भुकतान, रिन का भुकतान धीरे धीरे बहुत लंबे समय तक करता है इसी परकार कुआ खोदने के लिए, छोटी मशीन खरीदने के लिए मद्ध कालीन रिन की आवशक्ता होती है जिसे किसान जल्दी चुका देता है और बीज, खाद, उर्वरक, यंत्र खरीदने के लिए अल्पकालीन रिन की आवशक्ता होती है अर्थात, अल्पकालीन रिन वह है जो तक्रीबन किसान एक या दो साल में उस रिन को चुका देता है गाउं में रिन के लिए कई स्रोत है इन्हें मुख्य रूप से दो भागों में बाटा जाता है जैसे संस्थागत स्रोत और गैर संस्थागत स्रोत गैर संस्थागत स्रोत के अंतरकत गाउं में रहने वाले बड़े बड़े व्यापारी, महाजन, बड़े जमीनदार आते हैं जो किसानों को अधिक ब्याजदर पर उधार देते हैं, रिन देते हैं भारत में आजादी के समय तक यही सब लोग किसानों को किसी न किसी रूप में रिन देते थे और उनका शोशन करते थे प्रतेक्ष और प्रतेक्ष रूप से उनकी भूमी हथिया लेते थे समय बीत्ते बीत्ते सरकार ने संसागत स्रोत, संसागत शेतर बनाए संसागत शेतरों के अंतरकत कई परकार के सरकारी बैंक, सरकारी समीतियां आती है वानिज्य बैंक भी कही न कहीं किसानों को रिन देता है आज बहुत से संस्थागत शेत्र हैं जहां से अर्थात बैंक जहां से एक किसान आसानी से रिन ले सकता है लेकिन कई बार किसान को अपनी निजी आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए गैर संस्थागत शेत्र अर्थात महाजन या बड़ा किसान उनसे रिन लेना पड़ता है जो आज भी इनसे बहुत अधिक ब्याजदर वसूल करते हैं सन 1969 में व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रे करन हुआ जिसके अंतरकर 14 बैंक आते हैं भारत के कई गावों में सहकारी बैंक बहुत बड़ी भूमी का निभा रहे हैं यह कई परिवारों द्वारा मिलकर बनाया गया एक प्रकार का बैंक है एक प्रकार का आप एक उधारन से समझे एक गावों में सो परिवार है और उन्हों ने एक ऐसे ही छोटी सी संस्था खोल ली प्रतेक परिवार हजार रुपए जमा करवाता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि उस संस्था के पास अब एक लाख रुपए हो गए अब यदि गावों में अर्थात उन सो परिवारों में से किसी परिवार को कुछ धन राशी की जरूत पड़ती है तो वह उस संस्था अर्थात उस एक लाख रुपए में से धन राशी ले सकता है और बेंक द्वारा निर्धारित ब्याजदर से भी कम ब्याजदर वह उस संस्था को देगा जिस से कहीं न कहीं कुछ समय पश्चात उस संस्था के पास एक लाख रुपए से अधिक धन राशी हो जाएगी और वह बहुत आसान किष्टों पर भी उस संस्था को यह धन लोटा सकता है कई शेत्रों में कई गाउं में इस प्रकार की संस्था स्वेम गाउं द्वारा गाउं के मुख्या द्वारा चलाई जाती है इसे स्वेम सहायता समू कहते है आज लगभग इस समू में छे करोण महिला सदिस्थे हैं पूरे भारत में और कई महिला सदिस्थे स्वरोजगार के लिए इस संसा से रिन लेती हैं जिस से वो लगू उद्द्योग खोल लेती हैं जो एक परिवार में सभी संचालित भी कर लेते हैं इसका फायदा ये है कि भारत में कहीं न कहीं महिलाओं का सशक्ति करन हुआ उसमें बहुत अधिक सहायता मिली अब मैं आपको नाबारत के बारे में थोड़ा सा बताता हूं सन 1979 में भारत के केंद्रिय बैंक यानि भारतिय रिजर्व बैंक ने गरामीन शित्रों में साख के सुधार के लिए एक कमीटी बनाई थी और इस कमीटी ने अपनी रिपोर्ट 1981 में दी सरकार को उस कमीटी की सभी बातें सही लगी सरकार को लगा कि इस कमीटी के आधार पर कहीं ना कहीं गरामीन शित्रों का विकास हो सकता है तब 1982 में सरकार ने नाबार्द नाम से एक संस्था बनाई मैंने अभी आपको बताया कि यह संस्था एक प्रकार से गरामीन शित्रों के बैंकों का केंद्रिय बैंक है अभी हमने क्रिशी शित्र में रिन के बारे में पढ़ा अब मैं आपको क्रिशी विपणन विपणन का मतलब बाजार क्रिशी बाजार के बारे में बताऊंगा आज शहरों में या गाओं में लोग अनाज, फल, सबजी, दूद मतलब रोज मर्रा की चीज़ों का उभोग करते हैं अब आप सोचिए कि अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग शेतरों से होते हुए यह सबी चीज़ें हम तक पहुंचती कैसे हैं वास्तव में इनका एक बाजार होता है स्वातंतरता के समय तक तो किसानों को उनकी फसल का सही मुल्ले भी नहीं मिल पाता था क्योंकि उन्हें यह पता ही नहीं होता था कि जो उनकी फसल है उसका बाजार मुल्ले क्या है बाजार उस समय होते नहीं थे या फिर गाओं से बहुत दूर होते थे परिवहन के संचार के साधन नहीं होते थे इसी कारण से बड़े-बड़े किसान, साहुकार, छोटे किसानों से अपनी मनमर्जी पर या कम दाम पर अनाज़ खरीद लेते थे अब किसान के लिए एक सबसे बड़ी समस्य ये है कि वहे अपनी फसल का भंडारन कहां करे उस समय तक भंडारन की सुविधा नहीं होती थी इसलिए सरकार को बड़े व्यापाईयों को नियंतरित करने के लिए क्रिशी के खेतर में क्रिशी बाजार में हस्त खेप करना पड़ा, क्रिशी बाजार में आना पड़ा क्रिशी विपनन यानि क्रिशी बाजार होता क्या है क्रिशी बाजार के अंतरगात फसल कटाई के बाद इकठा करना उसकी पैकिंग करना, उसका भंडारन करना, उसे एक सांसे दूसरे सांस तक ले जाना मंडियों में उसकी उपलब्धता करना प्रतेक फसल की कीमत तै करना ये सभी क्रियाएं आती है इसके अतिरित भी कई क्रियाएं क्रिशी बाजार में आती है क्रिशी बाजार के कही न कहीं कुछ दोश भी है जैसे आज भी कहीं न कहीं इतने अधिक भंडार घ्रह नहीं है तो होता क्या है किसान की फसल वो बाजार में बेचता है लेकिन सरकार के पास इतने भंडारन ना होने के कारण वे फसल का बहुत बड़ा भाग खराब भी हो जाता है कई बार होता है बरसात के कारण खराब हो गई फसल तैयार फसल किसान और उभोगताओं के बीच बहुत बड़ी संख्या में भी चोलिये होते हैं आज भी हैं जो बहुत से काम करते हैं और बहुत अधिक लाब कमाते हैं आज भी कहीं ने कहीं किसान को उसकी फसल का अगर दस उरुपए मिलता है तो बाजार में उपभोगता उस फसल को पचास उरुपए में खरीदता है मतलब कि 40 उरुपए कहीं न कहीं इन बीचोलियों के पास जाते हैं सितंबर 2020 में सरकार ने एक अध्यादेश लोकसभा और राज्यसभा में पारित किया जो कहीं न कहीं किसानों के लाब के लिए हैं आने वाले समय में किसानों को इसका बहुत अधिक लाब प्राप्थ होगा यह दीर्ग कालीन लाब प्रतेग किसान प्रतेग किसान के परिवार को मिलेगा कहीं न कहीं उभोकताओं का और किसान दोनों का ही शोशन होता रहा है उभोकताओं को अधिक दाम देना पड़ा लेकिन वह अधिक दाम कहीं न कहीं किसान के पास नहीं गया और किसान को कम दाम मिला तो बीच में यह हैं बिचोलिये बहुत अधिक धनराशी कमा लेते हैं, बहुत अधिक लाब कमा लेते हैं आज भी परिवहन, संचार की उतनी सुविधाएं उपलब्द नहीं है परन्तु हम आशा करते हैं कि आने वाले समय में संचार, परिवहन की सुविधाओं में बहुत अधिक सुधार होगा और कृषी शेतर में अधिक लाब मिलेगा क्रिशी बाजार परनाली को सुधारने के लिए सरकार द्वारा कई उपाए किये गए जैसे नियमित मंडियां स्थापित की गई इन मंडियों में सरकारी, अधिकारी, किसान और व्यापारी तीनों शामिल होते हैं और कोशिश की जाती है कि पूरी पारदर्शिता रखी जाए आज भारतिये खादे निगम द्वारा ग्यहूं और चावल की सुरक्षित भंडारों का रखरखाव किया जाता है देश में क्रिशी बाजार विवस्ता में सुधार लाने के लिए सरकार ने नियूनतम समर्थन कीमत के रूप में एक महत पूर कदम उठाया था यह नियूनतम समर्थन कीमत होती क्या है जैसे एक किसान ने फसल बोई और उस फसल में प्रती किलो दस उर्पे लागत आती है तो कहीं न कहीं किसान यह सोचता है कि जब बाजार में बेचने जाए तो उसे दस उर्पे से अधिक प्राप्त हो तो सरकार प्रते किसान के लिए एक नियूनतम कीमत तैक कर देती है कि आपको आपकी फसल का प्रती क्विंटल मैंने आपको प्रती किलो का उधारन दिया प्रती किलो 15 रुपे अवश्य मिलेंगे परंतु अगर आपको खुले बाजार में आपकी फसल का कोई 20 रुपे या 15 रुपे से अधिक देता है तो आप बेच सकते हैं, इससे किसानों को बहुत अधिक लाब हुआ, अब किसान आश्वस्त है कि उसकी फसल को कम से कम 15 रुपे तो सरकार देगी ही, यह नियुनतम कीमत बहुत अच्छी प्रनाली है, कई और माध्यम भी हैं, बाजार में, जिससे किसानों को बहुत अधिक लाब हुआ, जैसे अपनी मंडी, अपनी मंडी यह बाजार एक नाम है, और यह मंडी पंजाब, हरियाना, राजस्तान में है, एक है हदासपुर मंडी, यह पूने में है, एक राइथू बाजार, जो आंदर प्रदेश में है, जहां सबजी और फलों का क्रै विक्रै होता है, इसी परकार उजहावर मंडी भी है, तमिल नाडू में, कई परकार की ऐसी मंडी है, सरकार द्वारा बनाई गई है, कई राष्ट्रिया और भहू राष्ट्रिय कम्पनियां भी, किसानों से प्रत्यक्ष रूप से फसल खरीद लेती है, इसके अतिरिक तमिल नाडू में एक योजना चली, जिसका नाम था तन्वा, इस परियोजना में, गाओं में महिलाओं को क्रिशी तकनीकों का परिशिक्षण दिया गया, और महिलाओं ने अपनी छोटी सी बचत से कई काम खोले, कई कुटिर उद्धियोग खोले, जैसे टोकरी बनाना, गुडिया बनाना, साबुन बनाना, मश्रूम की खेती, इससे परिवारों की आये में भी वृद्धी हुई, और वो काम करने के लिए प्रोच साहित हुई, कुछ पता लगा होगा, कुछ पता लगा होगा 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 है,